हेलो डियर, तो आप लोग कैसे हैं? मेरे उम्मीद से आप लोग ठीक ही होंगे। तो देखिए, जो भी विद्यार्थी जो भी विद्यार्थी 30 जुलाई को, ठीक है, 30 जुलाई को पॉलिटेक्निक का एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए। आप लोग को हम रेगुलर आप लोग को इस चैनल पर आप लोग को वीडियो ला रहे हैं, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। देखिए, इस चैनल पर आप लोग को डेली गेसिंग क्वेश्चन करवाया जा रहा है, ठीक है। आज गेसिंग क्वेश्चन का मॉडल टू, ठीक है, मॉडल सेट टू करवाएंगे, जिसमें आप लोग को थर्टी क्वेश्चन करवा दिया गया था। आप लोग को थर्टी वन से क्वेश्चन करवाएंगे। आप लोग को इस इस मॉडल सेट में आप लोग को सिक्सटी क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप लोग इस चैनल पर जाकर बहुत ही वीवीआई, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप लोग इस क्वेश्चन को बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। आप लोग को जितना बताना है बस उतना ही आप लोग मेहनत करते रहिए, आप लोग को जरूर गवर्नमेंट कॉलेज में इस बार एडमिशन होगा, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो में स्टार्ट करते हैं बिना टाइम गवाए हुए। तो चलो फर्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिए क्या है। देखिए, आप लोग को थर्टी क्वेश्चन का थर्टी क्वेश्चन तक आप लोग को करवा दिए थे क्वेश्चन, और थर्टी वन से देखिए जो कि काफ़ी ही महत्वपूर्ण है chemistry के, ठीक है। तो देखिए thirty one question, thirty one question क्या है? सल्फाइड एस, सल्फाइड एस का सांद्रीकरण होता है। सल्फाइड एस का सांद्रीकरण किसके, किस विधि द्वारा होता है बताइए? सल्फाइड एस का सांद्रीकरण किस विधि द्वारा किया जाता है? तो सल्फाइड एस का सांद्रीकरण किस विधि द्वारा? तो झाग प्लवन विधि द्वारा किया जाता है, ठीक है। किसके द्वारा सल्फाइड एस का सांद्रीकरण किया जाता है? तो झाग प्लवन विधि द्वारा। Option number C, option number C dear बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। झाग प्लवन विधि द्वारा किसको किया जाता है? तो सल्फाइड एस का सांद्रीकरण। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से इनमें से कौन सा कथन निम्नलिखित अभिक्रिया के लिए सत्य है? इनमें से कौन सा कथन है जो निम्नलिखित अभिक्रिया के लिए सत्य है? जो अभिक्रिया दिया गया है इसमें से बताइए, इसमें से कौन सा कथन जो सत्य होगा? ऑप्शन में दिया गया कौन सा कथन सत्य होगा। यहाँ पे देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, तो ऑक्सीजन का क्या हो रहा है बताइए आप लोग, ऑक्सीजन का क्या हो रहा है यहाँ पे? तो ऑक्सीजन का जेड एन ओ का क्या हो रहा है? अपकरण हो रहा है, ठीक है। जेड एन ओ का क्या हो रहा है? अपकरण, अपकरण हो रहा है। जैसे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जेड एन ओ का अपकरण हो जाएगा। चलो डियर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा द्विक्षारीय अम्ल है? बताओ, जो ऑप्शन में दिया गया है इसमें से कौन सा द्विक्षारीय अम्ल है? आप लोग को सारा क्वेश्चन करवा दिया गया है, बताओ आप लोग कौन सा है इसमें जो द्विक्षारीय अम्ल है? द्विक्षारीय अम्ल कौन सा है? तो H two S O four, ठीक है। H two S O four क्या है? द्विक्षारीय अम्ल है, इसलिए इसका correct answer option number D हो जाएगा, एच टू एस ओ फोर। चलो dear next question, next question है, रेडियो सक्रिय तत्व होते हैं। रेडियो सक्रिय तत्व कैसे होते हैं? रेडियो सक्रिय तत्व कैसे होते हैं? ऑप्शन में दिया गया अस्थिर, अस्थिर। नेक्स्ट ऑप्शन देखो है विरल और अत्यधिक क्रियाशील। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? तो रेडियो सक्रिय तत्व कैसे होते हैं? तो रेडियो सक्रिय तत्व क्या होते हैं? तो अस्थिर होते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अस्थिर होते हैं। चलो डियर नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो है, जब पानी में, जब जब पानी बर्फ में परिवर्तित होता है, जब पानी बर्फ में परिवर्तित होता है, मतलब जब पानी को हम लोग बर्फ बनाते हैं तो उसका क्या होता है, उसका तापमान में क्या होता है, बढ़ता है, घटता है, या गर्म अवशोषित होता है, या गर्मी निकलती है। तो क्या होता है उस टाइम, तो उस टाइम जो गर्मी निकलती है, ठीक है, गर्मी निकलती है और वो बर्फ में परिवर्तित हो जाता है, इसलिए इसका correct answer option number D हो जाएगा। चलिए डियर नेक्स्ट क्वेश्चन, चूना को, चूना को धातु, चूना को धातु कार्यों में के रूप में प्रयोग किया जाता है, बताइए चूना को धातु कार्यों में किस रूप में प्रयोग किया जाता है? तो किस रूप में प्रयोग किया जाता है डियर? तो फ्लक्स के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चूना को धातु को किस रूप में, तो फ्लक्स के रूप में प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, फ्लक्स के रूप में। चलिए dear next question, stainless steel, stainless steel किन धातुओं से बना होता है? स्टेनलेस स्टील किन धातु से बना होता है बताइए? स्टेनलेस स्टील किस धातु से बना होता है? तो स्टेनलेस स्टील जो बना होता है वो वो आयरन, निकेल और क्रोमियम से बना होता है, ठीक है। एफ ई, एन आई और सी आर, जो उसको हम लोग बोलते हैं आयरन, निकेल और क्रोमियम, ठीक है, आयरन, निकल और क्रोमियम से बना रहता है stainless steel. Option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा डियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आप लोग जितना ही सब क्वेश्चन करवाना है ये काफ़ी ही एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ही महत्वपूर्ण है, तो आप लोग आप लोग ये सब सारा क्वेश्चन को रट लीजिए, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो क्या होता है डियर बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र? तो N A H C O three, ठीक है, N A H C O three क्या होता है? बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? N A H C O three. Option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा डियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एल्केन, एल्केन की अभिक्रिया किस प्रकार होती है? एल्केन में किस प्रकार की अभिक्रिया होती है बताइए? तो एल्केन में किस प्रकार की अभिक्रिया होती है? तो एल्केन में किस प्रकार की अभिक्रिया होती है? तो विस्थापन अभिक्रिया होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एल्केन में किस प्रकार की अभिक्रिया होती है? तो विस्थापन अभिक्रिया होती है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए डियर नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित निम्नलिखित में से रेडॉक्स अभिक्रिया कौन है? जो ऑप्शन में दिया गया इसमें रेडॉक्स अभिक्रिया कौन है बताइए आप लोग। तो कौन सा रेडॉक्स अभिक्रिया? तो option number option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रेडॉक्स अभिक्रिया ऑप्शन नंबर बी है। H two plus C L two मिलकर क्या बनाएगा? एच सी एल। तो ये क्या है? रेडॉक्स अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए dear next question, carboxylic carboxylic अम्ल में उपस्थित रहता है। कार्बोक्सिलिक अम्ल में क्या उपस्थित रहता है बताइए? बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, अपने क्वेश्चन से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कार्बोक्सिलिक अम्ल में क्या रहता है? तो क्या रहता है कार्बोक्सिलिक अम्ल में? तो क्या होता है? तो सी डबल ओ एच, ठीक है, सी डबल ओ एच क्या रहता है प्रेजेंट? और कार्बोक्सिलिक एसिड। ओ एच किस में रहता है? तो अल्कोहल में, ठीक है, और सी एच ओ किस में होता है? तो एल्डिहाइड में होता है। तो ऑप्शन नंबर, इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सी डबल ओ एच किस में होता है? कार्बोक्सिलिक अम्ल में उपस्थित रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डियर, एल्कीन का, एल्कीन का सामान्य सूत्र क्या होता है बताइए? एल्कीन का, एल्कीन का सामान्य सूत्र क्या होता है? तो एल्कीन, ठीक है, देखिए लास्ट में क्या लगा हुआ है, ई एन ई, तो क्या होता है इसका, एल्कीन का सामान्य सूत्र क्या होता है? तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा एल्कीन। और एल्केन का क्या होता है? तो एल्केन का C N H two N minus two होता है, एल्कीन का होता है C N H two N और एल्काइन का होता है C N H two N minus one होता है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, एल्कीन का क्या हो जाएगा, C N H two N, ठीक है डियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, धातु को धातु जोड़ने का टाका किन धातुओं का मिश्रण होता है बताइए? धातु जोड़ने का टाका किन धातुओं का मिश्रण होता है? तो किन धातु का मिश्रण होता है? तो एस एन और पीबी का होता है, ठीक है, टीन और लेड का होता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, टीन और लेड का होता है धातु जोड़ने का टाका का मिश्रण, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए डियर नेक्स्ट क्वेश्चन, आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर अवयवों का ऑक्साइड का अम्लीय गुण होता है। आवर्त में जब हम आवर्त सारणी में हम लोग बाएं से दाएं की ओर जाएंगे तो अवयव का ऑक्साइड का अम्लीय गुण क्या होता है, घटता है, बढ़ता है या बदलता नहीं है या असमान रहता है, क्या होता है डियर? तो उस टाइम क्या हो जाता है, तो वो बढ़ता है, ठीक है। जब हम लोग आवर्त सारणी में बाएं से दाएं की ओर जाएंगे तो अवयव का ऑक्साइड का जो अम्लीय गुण होगा वो बढ़ेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बढ़ता है। चलिए डियर नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा सबसे अधिक सबसे ज़्यादा सक्रिय हैलोजन है बताइए? इनमें से कौन सा जो है सबसे ज़्यादा सक्रिय हैलोजन है? तो कौन सा जो ऑप्शन में सबसे ज़्यादा सक्रिय है? तो फ्लोरीन, ठीक है, एफ, एफ क्या है, फ्लोरीन, फ्लोरीन क्या है, सबसे ज़्यादा सक्रिय हैलोजन ग्रुप के मेंबर में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, फ्लोरीन। चलिए डियर नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सोलह मिली हाइड्रोजन का विसरण 100 सेकेंड में होता है, उसी समय में एस ओ टू के विसरण का आयतन क्या हो जाएगा? अगर यहाँ पे दिया गया है सल, सल्फर बत्तीस इसका परमाणु भार और ऑक्सीजन का परमाणु भार सोलह, हाइड्रोजन का एक, तो बताइए कि एस ओ टू का विसरण का अनुपात क्या हो जाएगा? तो आप लोग इस न्यूमेरिकल को जरूर सॉर्ट आउट कीजिएगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर आ जाएगा two point eight two eight milli हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए डियर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दस ग्राम, दस ग्राम पानी तथा पाँच ग्राम सी ओ टू में उपस्थित अणुओं का अनुपात क्या हो जाएगा? दस ग्राम पानी तथा पाँच ग्राम सी ओ टू में उपस्थित अणुओं का अनुपात क्या हो जाएगा? तो चौवालीस रेशियो नाइन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, चौवालीस रेशियो नौ। चलिए डियर नेक्स्ट क्वेश्चन, एक गैस का, एक गैस का दिया गया द्रव्यमान चार सौ सेमी स्थान घेरता है, जब गैस पर, जब गैस पर दाब का एक वायुमंडल तथा तापमान साठ डिग्री है तो सतहत्तर डिग्री तथा एक पॉइंट पच्चीस वायुमंडल दाब पर गैस का आयतन क्या हो जाएगा? देखिए ये भी आप लोग का न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, तो आप लोग जरूर ये सब न्यूमेरिकल को सॉर्ट कीजिएगा। अगर आप लोग हम न्यूमेरिकल करवाते हैं तो आप लोग को सारा न्यूमेरिकल करवा दिया गया आप लोग का प्रीवियस ईयर में, आप लोग वहां से देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग को इस वीडियो में हम न्यूमेरिकल कराते हैं तो आप लोग के लिए वीडियो काफ़ी ही लॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। तो हम चाहते हैं जितना जल्दी हो आप लोग का बेहतर प्रदर्शन करने के लिए, ठीक है। हम आप लोग के लिए जितना भी हो सकता है मेहनत करने के लिए आप लोग के लिए ला रहे हैं वीडियो, तो आप लोग वीडियो को जरूर देखिए।
तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 47 का, 48 का, 48 का क्या हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन नंबर सी आएगा। इसको आप लोग जरूर न्यूमेरिकल को सॉर्ट आउट कीजिएगा, 400 सेंटीमीटर आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, अभिक्रिया। अभिक्रिया जब हम लोग F A plus C O S O four से जब करवाते हैं तो C O copper F E S O four में कॉपर होता है, क्या होता है कॉपर का यहाँ पे क्या हो रहा है बताइए, कॉपर का यहाँ पे क्या हो रहा है? तो कॉपर पे यहाँ पे अपचयित हो रहा है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो रहा है कॉपर, तो कॉपर अपचयित हो रहा है, correct answer option number A हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त होती है, नाभिकीय ऊर्जा किसमें प्राप्त होती है? तो नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त कब होता है बताइए, सारा क्वेश्चन आप लोगों को कराया गया है, बताइए नाभिकीय ऊर्जा कब प्राप्त होती है? तो न्यूट्रॉन के टूटने से होती है। Option number C option number A बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। न्यूट्रॉन के टूटने से क्या प्राप्त होता है? तो नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मेथिल आयोडाइड, मेथिल आयोडाइड को सोडियम धातु के साथ गर्म करने पर जो गैस प्राप्त होती है वह कौन सा गैस प्राप्त होती है? मेथिल आयोडाइड को सोडियम धातु के साथ जब हम लोग गर्म करते हैं तो कौन सा गैस प्राप्त होता है? तो कौन सा गैस प्राप्त होता है? तो एथेन गैस प्राप्त होता है, ठीक है ना, एथेन गैस प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा, एथेन गैस प्राप्त होता है जब हम लोग मेथिल आयोडाइड को सोडियम धातु के साथ गर्म करेंगे तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जब सोडियम एसीटेट, जब सोडियम एसीटेट सोडा लाइम के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या बनता है? जब सोडियम एसीटेट सोडा लाइम के साथ अभिक्रिया करेगा तो क्या बनेगा? तो मेथेन बनता है, ठीक है ना, मेथेन बनता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा इसका। जब हम लोग सोडियम एसीटेट को सोडा लाइम के साथ अभिक्रिया करवाएंगे तो मेथेन बनेगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल दवा जो कीटाणु कीटाणुनाशक के रूप में प्रयुक्त होता है वह क्या है? लाल दवा जो कीटाणुनाशक के रूप में प्रयुक्त होता है वो कौन सा होता है बताइए? लाल दवा जो कीटाणुनाशक के रूप में प्रयुक्त होता है वो कौन सा दवा होता है? तो होता है पोटेशियम परमैंगनेट होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पोटेशियम परमैंगनेट होता है प्रयुक्त लाल दवा जो कीटनाशक रूप में कौन सा प्रयुक्त होता है? तो potassium permanganate, option number C, ठीक है। आप लोग को ये सारा क्वेश्चन आप लोग का प्रीवियस ईयर में देखने को मिल जाएगा, लेकिन हम आप लोग के लिए जो गेसिंग क्वेश्चन होता है जो एग्जाम में के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको हम लोग इस मॉडल पेपर में आप लोग को करवा रहे हैं, तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। आप लोग को जितना दे रहे हैं क्वेश्चन आप लोग वो सारा क्वेश्चन को जरूर पढ़ लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है, क्लोरीन का प्रयोग कहाँ किया जाता है बताइए? क्लोरीन का हम लोग प्रयोग कहाँ करते हैं? तो जोड़नाश, क्लोरीन का हम लोग प्रयोग कहाँ करते हैं? तो कहाँ करते हैं हम लोग क्लोरीन का प्रयोग? तो प्रतिरोधी के रूप में करते हैं, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। क्लोरीन का हम लोग उपयोग कहाँ करते हैं? क्लोरीन का उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं? तो प्रतिरोधी के रूप में करते हैं। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, समस्थानिक के परमाणु द्रव्यमानियों में अंतर का कारण होता है। समस्थानिक में परमाणु द्रव्यमानियों में अंतर का क्या कारण होता है? तो क्या कारण होता है? तो नाभिक में विद्यमान इलेक्ट्रॉनों का भिन्न संख्या का कारण होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी डियर बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। समस्थानिक के परमाणु द्रव्यमान में अंतर का क्या कारण होता है? तो नाभिक में विद्यमान न्यूट्रॉनों की संख्या के कारण होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक पदार्थ एक पदार्थ रेडियो एक्टिविटी तब भी दर्शाता है जबकि उसके परमाणु में होता है। उसके परमाणु में क्या होता है? एक पदार्थ रेडियो एक्टिविटी तभी दर्शाता है जब उसके परमाणु में क्या होता है? तो उसके परमाणु में होता है अस्थायी नाभिक, ठीक है, अस्थायी नाभिक होता है। इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा, अस्थायी नाभिक के कारण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तेलों के हाइड्रोजनीकरण में प्रयुक्त होने वाला उत्प्रेरक है। तेल के हाइड्रोजनीकरण में प्रयुक्त होने वाला कौन सा उत्प्रेरक उत्प्रेरक होता है? तेल के हाइड्रोजनीकरण में प्रयुक्त कौन सा उत्प्रेरक होता है? तो होता एन आई, ठीक है, एन आई निकेल होता है। तेल के हाइड्रोजनीकरण में कौन सा उत्प्रेरक प्रयुक्त होता है? तो निकेल होता है। Option number option number B बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा, निकेल, ठीक है, निकेल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में कौन डिटर्जेंट है? जो ऑप्शन में दिया गया है इनमें से पूछ रहा है कौन डिटर्जेंट है, तो कौन डिटर्जेंट है बताइए आप लोग। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो sodium lauryl sulphate, sodium lauryl sulphate, option number D बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। सोडियम लॉरेल सल्फेट क्या है? ये डिटर्जेंट है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ही करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कैल्शियम कार्बाइड पर, कैल्शियम कार्बाइड पर जब जल की अभिक्रिया से बनने वाले गैस का नाम बताइए। कैल्शियम कार्बाइड पर जल की अभिक्रिया से बनने वाली गैस का नाम बताइए। तो कौन सा गैस बनेगा जब कैल्शियम कार्बाइड को जल से हम लोग अभिक्रिया करवाएंगे तो कौन सा गैस का निर्माण होगा बताइए। तो कौन सा गैस का निर्माण होगा? तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, जब हम लोग कैल्शियम कार्बाइड को जल से अभिक्रिया करवाएंगे तो वहाँ एसिटिलीन गैस का निर्माण होगा, ठीक है ना, एसिटिलीन गैस। इसलिए इसका correct answer option number B हो जाएगा, एसिटिलीन गैस का निर्माण होगा। देखिए next question, urea, urea N H two C O N H two में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? Urea N H two C O N H two में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? तो कितना होता है? तो छियालीस पॉइंट सड़सठ परसेंट होता है, ठीक है, छियालीस पॉइंट सड़सठ परसेंट। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए डियर, आप लोग के लिए, आप लोग के लिए इस वीडियो में 60 क्वेश्चन जो कि काफ़ी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण था, तो आप लोग को इस वीडियो में कराया गया, ठीक है। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा। और अभी तक, और अभी तक आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सबसे पहले आप लोग जाकर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आप लोग को डेली आप लोग को लाइव सेशन कराया जा रहा है, तो आप लोग लाइव सेशन में जरूर जुड़ना, जुड़िए। तो देखिए आज के वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए मॉडल सेट के साथ, उसमें और भी बहुत ही वी वी आई क्वेश्चन आप लोग को लिए लेकर आ रहे हैं, तो आप लोग वीडियो को एक लाइक जरूर करें, ठीक है डियर। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।